गुद मॉर्णिंग बॉज और गल्स हम मैट्स के अंदर नौवी पस्टनाली पढ़ रहे थे उस 9.1 के हमने 13 कुरसंस देख लिये थे आपने स्वालव कर दी होंगे आज हम कुरसंस नमर लेते 14 कौन सा कुरसंस लेते हैं 14 देखो पस्टनाली 9 और 9.1 चल रहे थे उस 9.1 का आ दिये होंगे पी और क्यू के मान लेठा यह पी है और यह क्यू है इसके निदेसांग हमें दिये होंगे क्या दिये होंगे P के निदे सांग है A cos theta ये इसके X का मान है और B sin theta ये इसके Y का मान है ये P के निदे सांग है Q के निदे सांग क्या है minus A sin theta और B cos theta ये Q के निदे सांग है X और Y तो सीद कीजिए तो हमें प्रूव करना है सीद करना है क्या सीद करना है सीद करना है op square सीद करना है op square plus oq square is equal to A square plus B square और क्या कह रहे हैं जहां O मुल बिंदू है जहां O क्या है मुल बिंदू मुल बिंदू है चलो तो द्यान से अब आप इसको समझे इसको हमें solve यानि प्रूफ करना है देखो क्या कहा है P और Q के हमें दिये सांग दिये हुए हैं और सिध करना है OP square और O Q square बराबर A square plus B square यह हमें लाना है अब यह बात क्या कर रहा है के जहां O मुल बिंदू है जहां O क्या है मुल बिंदू है यहाँ यहां देखो OP का मतलब क्या है मूल बिंदू से दूरी है किसे है मूल बिंदू से दूरी मान लिया मैंने यहाँ O मान लिया यह मूल बिंदू है O तो बताओ मूल बिंदू की दूरी क्या होगी 0 जीरो तो बताओ OP क्या होगी यह OP और यह O की तो बताओ मैंने कल ही आपको बताया था कि मूल बिंदू से जब दूरी पूछे तो दूसरे के जो X और Y के माने उनका आप क्या कर दो स्क्वाइर कर दो तो ये X1 मान लिया, ये Y1 मान लिया इसको मैंने क्या मान लिया X2 मान लिया, इसको Y2 मान लिया यह जब मूल बिंदू से कोई दूरी हो तो मैंने आपको formula कल बताया था कि मूल बिंदू से दो बिंदू मैं से एक मूल बिंदू हो तो उसका formula क्या direct X square plus Y square तो अब देखो इसको मैं स्व्वालू करता हूँ तो बताओ मुझे यह क्या है OP dp quarters instead of the four democracies लगाते हैं मोल बिंदू इसमें एक दूसरा दूसरा नदू यह जहिए यह मुल बिंदू से दूरी ओठीए था फॉरमूला क्या लगाते है हैν मोल बिंदू से दूरी का फॉर्मूला हम लगाते हैं मूल बिंदू से दूरी पहले में फॉर्मूला आपको और Y का स्कॉयर कर दो तो उसकी दूरी आ जाएगी ध्याना तो मैंने यहां X और Y की दिखर क्या लिखा एक्स वन और वाय वन यह किसके प्लस O3 का स्कॉयर अब आप मुझे बताओ सबसे पहले हैं क्या लिखना पड़ेगा और फिर इसका होल इसकॉयर करना पड़ेगा इसका मतलब क्या हुआ कि मैं डारेक्ट यह लिख देता हूं यह अंडूर में लिखा मैंने अंडूर की देखो ओ, ओ पी की दूरी क्या हो जाएगा, फार्मूला क्या लगा, तो X1 और Y1 का होल स्क्वाइर, तो बताओ, यहां हो जाएगा, X1 का स्क्वाइर, प्लस Y1 का होल स्क्वाइर, अब इसका हमें क्या करना है, whole square तो यह whole square प्लस O Q के लिए बताओ क्या जाएगा O Q के लिए इसमें O मूल बिंदू है तो दूसरे बिंदू का square करना है तो Q क्या है X2 plus Y2 का whole square तो X2 plus X2 का whole square और plus Y2 का whole square यह दोनों कर देते हैं हम इसको अठा देते हैं इसको को जुरूती नहीं है इसकी तो यह on aujourd oder रिफेक सेलिए पीक निदेसांग लिखके इसके square करो और OQ है तो यह O मूल बिंदू है तो Q के निदेसांग TBS 2 रिफेक स्टू आर एकस्टू का square और वायइटू का square अब इसका क्या करना है whole square क्रना है यह whole square हो गया तो यह यह सका इसका अरूर स्कृर है एक्सशू के का इसका इसका होल है यह हमें कोशन men दिय हूं उपी लिख मैं रहे यहां पर यहां रहे जाएगा एक्सं का इसका इसक्षार नबस्द स्टियास का स्क्वेर और प्लस वायाटू का स्क्वेर और मjutलेक है और गल्र हेखसे हो जाएगा dust क्यों आजंब को टो अब इसको एक्सक्राइब हो डीन्सी व्हारइब मुल्बिस्ट का स्क्वेर नियुक्त नियुक्त वायां सब्सक्राइब श्यूर सब्सक्राइब को इसका हुआaska पर किसे बिए इसके मान घाल एकिता का मान कितना है a cos theta तो क्या लिख दूंगा a cos theta का whole square ये whole square yeah plus why 1 का मान क्या है b sin theta तो b sin theta का whole square b sin theta का whole square ये ओग गया whole square plus x2 का square x2 कितना है minus a sin theta my-a sine theta ka whole square plus y2 ka whole square Y2 क्या B cos theta ka whole square तो यह लिख दिया B cos theta ka whole square औरागे मुझे बताओ आगे मैं solve करता हूं तो बताओ क्या होज़ेगा a cos theta ka whole square स्कूर का मैं एका स्कूर और कॉस स्कूर ठीटा प्लस भी साइन स्कूर का बी स्कूर और साइन स्कूर ठीटा प्लस माइनस यह तो एका तो माइनस एका यह से गुना ही करना है ना माइनस साइन ठीटा का माइनस साइन ठीटा से गुना करता तो इसका स्कूर क्या हो जाएगा तो इसका भी क्या हो जाएगा a square sin square theta प्लस इसका क्या हो जाएगा b square और cos square theta अब आप देखो बताना मुझे मैं आगे solve करता हूँ तो मुझे ये वजाना कि a cos a वाला कोई पद है ये रहा b वाला पद है ये रहा तो sample कौन से देखो a cos square theta और a sin square theta इनको पास में लिख देता हूँ तो बताओ क्या हो जाएगा a square cos square theta प्लस a square sin square theta प्लस क्या है b square sin square theta ये पीछे रहा और plus b square cos square theta ये पीछे रहे दोनो a वाले मैंने पास में लिख दिये दोनो b b वाले मैंने पास में लिख दिये बताओ दोनों के अंदर common क्या है इनमे common a square है तो a square को लिख दिया बाहर तो बताओ अंदर क्या हो गया cos square theta plus sin square theta क्या हो गया देखो दोनों में a square a square common है न तो square को common ले लिया तो क्या होगा cos square theta plus sin square theta इन दोनों में क्या b square है तो plus b square को ले लिया बाहर तो बताओ क्या ले जाएगा sin square theta plus cos square theta क्या हो गया cos square theta plus sin square theta इसमें क्या b square बार आगे तो sin square theta plus cos square बताउ, cosờ Facebook Porter plus sinờ, lambda Is equal to कितना होता है? एक होता है, न, sinờ Is गो फिटा plus cosờ, kतो कितना होता है? एक, बताउ, क्या हो जाएगा? a square into a, plus, बताउ, b square, ये भी क्या है? sin giờ equal equals cosờ, lambda Is equal to कितना होता है? एक, तो बताउ, क्या आगया? a square plus b square, a square plus b square, जो हमें प्रूफ करना था यह हो गया प्रूफ क्या बात समझ में आ गए a square plus b square तो यह हमारे पास जो प्रूफ करना था a square plus b इसको लाना था यह आ गया a square plus b square तो बिलकुश सिंपल सा है कोई ज़्याद ने लेगा important questions है important questions है द्यान है चलो तो इसको हम अब क्या कर देते हैं मिटा देते हैं स्वज में आ गया होगा आपको चलो कि अब हम बात करते हैं कि अगले कुस्स की अगले कुस्स की बात करें तो वह कुस्स बहुत बड़ा है इसलिए थोड़ा ध्यान है आप मैं अगले कुस्स की बात करता हूं तो आप मुझे ध्यान से यह समझे नहीं देखो अब करते हैं को संस नमर 15 कीडिये कि इसलिए हैं न जन्बर किस की फंध्रा कर रहतरी यदे गाले संभावत रिबूज कि दो सी हमें तीसरा सीज ग्याद करें तो पंदर भाठी संस एक संभावत रिबूज कि हमें दो सिर्ष दिये हुए है तो तीसरा सिर्ष ग्याद करें। दो सिर्ष दिये हुए है। माले यह जिए है यह चलो बता हो इसको क्या मान लेता हूं X1 और Y1 इसको क्या मान लेता हूं X2 और ustra आपको घ्यात करना इसको दिहान से समझना क्योंकि एक थोड़ा बड़ा कोशन से इसको दियान से आप समझोगे तो लेधी कोश्न बड़ा है है यह वाली यह वाली और यह वाली तो बताओ सभी भुजाय बराबर होगी तो उनकी दूरिया भी तो बराबर होगी एबी बीसी एसी सब बराबर होगी तो मैं स्वाल करता हूं यहां से क्योंकि पूरा बोर यूज होगा तो हम इसलिए आंसे स्वाल कर रहा हूँ तो देखो बताओ क्या हो जाएगा संभाव त्री गुज़ में तीनों गुज़ा बराबर होती तो बताओ मुझे बताओ A, B, B, C और A, C क्या हो जाएगा A, B, B, C, A, C ये तीनों क्या होंगे बराबर होंगे तीनों बराबर होंगे तो बताओ सबसे पहले हमें A, B की दूरी निकालता हूँ बताओ A, B की दूरी आप देखो ध्यान से देखो A, B की दूरी हमें निकालने किसके निकालने A, B की दूरी तो बताओ A और B AB की दूरी निकाले तो इसमें यह तो मूल बिंदू है इसका स्कॉर करना स्रिफ यह तो क्या है यह तो मूल बिंदू है ना मूल बिंदू से AB दूरी तो यह क्या है एक इसमें मूल बिंदू है तो इसका मूल बिंदू है तो इसका मूल बिंदू है तो इसका मूल बिंदू है तो दूसरे बिंदू का शरीफ हमें क्या करना इसकोर करना X2 प्लस Y2 यानि X2 का स्कूर प्लस Y तो मैंना डार्ट लिख दिया अब देखो BC की बात करते हैं AC को मैं थोड़ा दूर लिख देता हूं यह BC चलो अब हम BC की बात करते हैं BC बताब यह वाली दूरी तो चलो इस वाली दूरी में वह फर्मूला लगाना पड़ेगा क्या लगाना पड़ेगा? X3- C2 जाएगा और Y3- Y2 जाएगा तो बताओ X3 का मान क्या है? X3 तो है इसको XY मान लेता हूं ठीक है? चलो इसको क्या मान लेता हूं? XY ताकि हमें प्रॉप्लम नहीं होगी यह X3 और यह Y3 की value है यानि X3 और यह X1, Y1, X2, Y2 और इसके मान गयात करने इसलिए मैंने इसको X और Y ले लिया लेकिन यह X3 और Y3 के इक्वल है चलो बताओ तो इसका मान एक्स 3 में से X2 जाएगा तो X में से कितना घठाना है 3 तो बताओ क्या हो जब एक्स माइनस 3 का बताओ यह क्या हो गया यह क्या हो गया X3 में से X2 गया तो X3 का मान कितना है X है और X2 का मान कितना है 3 है तो X माइनस 3 का होल स्कॉर है बताओ अगला क्या हो जब एका Y3 माइनस Y2 तो Y3 का मान कितना है Y और Y2 का मान कितना है अंडूर के 3 तो बताओ क्या हो जागा y-3 का whole square अई बैस में इसको c के निदेसांग हमें ग्याद करने है दो के निदेसांग तीसरे के ग्याद करने तो इसको उने x और y माल लिया लेकिन यह x1 y1 है यह x2 y2 है तो यह x3 y3 है तो x3 में से x2 गया y3 में से y2 गया इनका whole square अगया बताओ अब हमें अगली तरफ क्या लिखना है ac लिखना है न तो अब मैं ac की दूरी बता देता हूं देखो ac यह ac बताओ ac निकालना तो एक क्या है थे मूल बिंडू और एक क्या है यह वाला बिंदू आप यह is एक क्या है मूल बिंदू के दूरी टार Kayla की क्या हो स्कवयर प्लस y मानने कर लिया तो दहां अगना प्हले निकालना ablec में कोई मूल बिंदू नहीं एकस-3 मैस relied मैं को चोब टू का होल इसकोर और तो एकस मैश से तीन गया तो एकस मांचसा टिन गडया और वाई मैं से अनुर तिन का होले स्कुर और और लास्ट रेको क्या这么 तो पूरी निकाले तो यह मोल बिंदु है यह रहा और दूसरे के स्कॉर कर लेंगे तो X प्लस Y यह ती नो बराबर है एबी B C E C क्योंकि थी नों की बुझाए बराबर रहा बताओ यह मैंने माल लिया अब इसको मैं इस्को वार्व सोटाओ से पहला में महला हो और इसको स्वाल करेंगे अच दिन का इसको एक सवस्तरा किया कि नो और अन्दूर 3 का है इसको कितना दा वर 28 हिए के बराबर यह को क्या हो गया हमारे पास x square plus y square अब आगे देखो इसको जोड़ लेंगे अपन देखो या इसको बाद में जोड़ लेते हैं यह मेरे पास बन गया first equation यह क्या बन की मेरे पास second equation और यह मेरे पास क्या बन की third equation चल यह मेरे पास first हो गया को है ये मेरे फरस 52 से कर लेंगे और हुर एक तो फर्स इसोह करेंगे तो पहले पिर इसके थरुआ पाईगा ये फिर आरा कि से करता umaर대 इसके साथ साथ और हम वहरा आउगा तो फेर्षिट की तुलना किस से करता हूं सेकिंद से तो देहरो अब लिखता हूं first वर second से first वर second से तीनों बराबर तो एक को first पद एक को second पद एक को third पद मान लिया मैंने इसका मान मुझे पता है 9 और 3 कितना होता है 12 तो इसकी value किससे second से कर लेता हूं तो बताओ यहां मैं अंडूड में क्या लिख देता हूं यह 9 प्लस 3 यानि क्या लिख देता हूं 12 लिख देता हूं नो डिरेक्ट यह लिख दिया 12 बराबर में क्या लिख देता हूं बताओ बराबर में यह लिख देता हूं तो बराबर में अंडूड में क्या हो जाएगा बताओ x minus 3 का whole square plus y minus undued 3 का whole square आई बैस्वज में यहां तक बताओ, दोनों के undued है तो दोनों का क्या कर देता हूँ, वर्ग कर देता हूँ कल भी मैंने बताया था कि जब दोनों तरफ undued होता है तो वर्ग कर दो, undued हो जाएगा तो दोनों तरफ क्या कर देते हैं, वर्ग तो क्या लिख देंगे दोनों तरफ वर्ग करने पर स्रिफ लिखना है दोनों तरफ वर्ग करने पर क्या होता इसका square करने पर क्या होगा, undued अड़ जाएगा तो बताओ, यहां क्या रहेगा 12 और यहां क्या रहे ज़ागा? x-3 whole square plus y-3 whole square अई बहासोज मैं, चलो, swallow करते हैं इसको, बताओ 12 बराबर, बताओ x ये तो अलग है, यहां नहीं करना ये तो पूरा ही बदल अलगे 12, अब दीखो, इसको swallow करते हैं, तो क्या हो जागा? A square minus 2 AB plus B square बार बार नहीं बताऊँगा A square minus 2 AB plus B square बताऊ क्या हो जगा X square minus इन दोनों का गुना करका 2 से 3 का X से गुना किया तो 3X 3X का 2 से गुना किया तो कितने होगे 6X तो यह x square plus 2 X square A square minus 2 AB plus B square वाला formula यह लगा रहा हूँ तो x square 3 और x का गुना 3x का 2 से गुना किया तो 6x और प्लस 3 का इसको कितना हुआ 9 बताओ यहां लगाओंगा तो क्या हो जागा y square minus अंडूर 3 का y से गुना किया तो अंडूर 3y उसका 2 से गुणा क्या हो जाएगा 2 अंडूर 3y और प्लस अंडूर 3 का स्कूर कितना हो जाएगा 3 अई बात सोज में a2-2ab-b2 दोनों में माइनस वाला फर्मूला लगेगा कौन सा ये वाला मैं बता देता हूं a-b का होल स्कुर बदावर a-1 2ab-2 wala formula मैंने जिसमें लगा या वाला फर्मूला इसमें लगाया है तो x2-2ab दो इन दोनों का कुना करके दो से गुना 3x से गुना 3 X का 2 से गुना के तो कितना हुए छे X, 364 9y का 24 y और यहां इसको आगे करता हूं यहां उपर कर लेता हूं यह इस पर चोड़ता हूं देखो यह बराबर में कितने बारा है यह बारा आगे बताओ यह किया है x square यह x square बताओ यह कितना है 6x, 7 ऐसा कैसा रहेगा यह 6x और plus देखो, plus बताओ यह 9 और यह 3 9 और 3 मिलके कितने होगे, 12 होगे 9 और 3 मिलके कितने होगे, 12 तो यह होगे 12 plus क्या है y square, यह y square और minus क्या है, 2 under 3 y बताओ, यह 12 इदर भी है और 12 इदर भी है, बराबर की तो दोनों तरफ क्या होजाएंगे cancel होजाएंगे, कि cancel होगे तो बताओ, क्या रहा हमारे पास हमारे पास रहा, x square plus y square minus 6x minus 2 under 3 y और बराबर में रह गया 0 बराबर में 0 कैसे रहा, देखो ध्यान देना x square रहा, y square फिर मैंने 6 x को लिका, फिर मैंने 2 under 3 y, बराबर 0 क्योंकि ये 12 से 12 cancel हो गया, तो ये 0 रहा, समझे गे ये क्या रहा, 0 रहा यहां तक बात समझ में आ गई है आपको, चलो, यहां तक बात समझ में आ गई है, तो मैं बताता हूं कि अब इसको मैं equation क्या माल लेता हूं equation मैं इसको fourth माल लेता हूं equation क्या माल लेता हूं, fourth इसको equation मैं क्या माल लेता हूं, fourth माल लेता हूं अब मैं तुलना किसकी करता हूं, first और third की किसकी तुलना करता हूं, first और third की तो फर्स्ट देखो क्या है वापिस अंडूड के बारा बराबर थड़ क्या है एक्स स्कूर प्लस वाई स्कूर पूरा कॉंसंट्रेट करना नहीं तो एक भी स्टेप आप भूल गए तो गए काम से वापिस देखना पड़ेगा अंडूड बारा दोनों तरफ वर्ग करेंगे इक्वेशन क्या माल लेता हूं फिप्ट माल लेता हूं है यही बात समझे में बदाओ इक्वेशन फिप्ट में माल लेता हूं इसको तो बदाओ इसकी वेल्यू इसकी वेल्यू कहां रख देता हूं इसकी वेल्यू में कहां रख देता हूं इसकी वेल्यू जो है मैं यहां रख देता हूं किसमें इसमें फॉर्थ में तो equation 5 का मान equation 5 कॉन मान फोर्थ में रखने पर एक्वेशन फिप्ट का मान कहां रख देता हूं फोर्थ में एक्वेशन फिप्ट का मान में कहां रख देता हूं फोर्थ में रख देता हूं तो बताओ इस फोर्थ में एक्वेशन फिप्ट का में में मान दखूंगा तो बताओ मेरे पास क्या बन जाएगा इस एक्स प्लस वाइश कोई के जगर 12 रख देता हूं तो बताओ 12-6x-2-3y बराबर 0 क्या बन गया समझे में आ गया एक्सिक्वर प्लस वाइश को वाइश की जगर कितना रख दिया बारा रख दिया छे एक्स ऐसा माइनस दो अंडूर तीन वाई अई बासमें चलो आगे मुझे यहां से बताओ कि मैं है यहां से एक value निकाल देता हूं बाहर एक value में इसमें से क्या निकाल देता हूं बाहर निकाल देता हूं किसके निकाल देता हूं X12 चींड को पाग सेवे में इस इसमें भी दो का भाग जा रहा है तो बताओ कंई जा रहा है जा रहा है रहे से दिन तीन वह रहेगा और यहां गर्ण legal के पर यथे कि आई बदर ने टेगा से देटाओं तुन चीन का सीति यूप फार अजाएगी एक्सकी мен पास आ जाएगी छे माइनस अंडूर 3y बठा 3 over呢 6-3y – 13 यह किसकी हली आगई एक्सकी फिक्त मैं रख देता हूं इक्वेशन फिक्त मैं रखने पर मुझे य की वेल्यू पता चल जाएगी वाइक की वेल्यू का मान इसमें रख दूंगा तो एक्स के वेल्यू भी पता चल जाएगी तो मैंने कहा था आपको कि सवाल बड़ा है तो दियान से समझ लिया होगा यहां तक तो एबी सी तीन होगे एक्वेशन फर्स्ट और सेकंड की तु कि विटा रहा हूं तो देखो एक्सकी वेल्यू हम किस में रख देते हैं एक्वेशन फिव्ट में हम रख देते हैं कि तो देखो बताओ एक्स की वेल्यू फिप्त में रखने पर चपा मान इक्वेशन कि फिप्त में रखने पर तो बताओ क्या हो जाएगा यह क्या है हमने पास एक्स स्क्वयर प्लस वाई स्क्वयर बराबर 12 है ठीक है यह रहा x square plus y square बराबर 12, मैंने इदर लिखा, x की value रखनी है न, x की value कितनी है देखो, 6 minus unroot 3 y बटा 3, इसका क्या करना है, all square, यह all square, plus क्या है, y square बराबर 12, ज्यान समझना, इसका square करोगे तो उपर क्या हो जाएगा, देखो, 6 का score कितना हो जाएगा, 6 का score कितना हो जाएगा, 6 का score हो जाएगा, 36 minus का वही formula लगए, a square minus 2b plus b square, 6 का score 36, और फिस 6 का unroot 3 से गुणा, 6 and root 3y, और इसका 2 से गुणा करूँगा, तो 12 and root 3y, ठीक है, यह हो जाएगा, 6 and root 3, बाई, इसमें, ऊपर तो क्या लगएगा, a square minus b square लगएगा, तो a square यह जाएगा, 6 का score 36, 6 and root 3, 6 and root 3 का 2 से ग square, 9, इस सभी का score, ऊपर क्या लगा, a, यह वाला formula लगा, ऊपर, a square minus b square, बराबर a square minus 2, a b plus b square, यह लगा, ऊपर वाले में, 36 minus 12 and root 3y, प्लस, sorry, and root 3y का whole square क्या हो गया, 3y square, और प्लस में क्या है, plus में है y square, बराबर में क्या है, 12 है, बताओ, अब यहां हम LCM लेंगे, तो LCM बताओ, कितना आ जाएगा, 9 आ जाएगा, ऊपर वाला मान, ऐसा है कैसा, 36 minus 12 and root 3y, प्लस, 3y square, और 9 का y से गुना क्या, तो कितना होगे, 9y square, बराबर 12, चलो, आगे देखो, स्वालो करता हूँ, तो बताओ, क्या हो जाएगा, 9 का 12 से गुना हो जाएगा, तो यहां देखो तो यहां क्या होगे, 36 minus 12 and root 3y, प्लस, 9 और 3 कितने होगे, 12, तो 12y square, बराबर, यह 9 का 12 से गुना हुआ, तो 12 into 9 कर देता हूँ, डारेक्ट 12 into 9 में करता हूँ, बताओ, आगे स्वालो करते हैं, तो बताओ, क्या हो जाएगा, इस 36 को, इस सभी में 12 का भाग जा रहा है, तो 12 12 सारे कड़ गए, तो 12 तिया, 36 कितनी बार गया, तीन बार, यह यही रहा, यहां पर एक रहा, और यहां नो हो रहा हो, तो बताओ, क्या बन गया, 3 minus, अंडूर 3 y, plus y square बराबर 9, 20 बराबर 9, बताओ, 9 को अंदर ले यहां, तो समीकन क्या बने गा, मेरे पास, समीकन बनेगा y squared minus and root 3y ये 3 तो पहले से था ही प्λιस के 3 तो पहले से थे ये 9 बराबर 0 तो बताओ वाई समीकन क्या बन गया y squared minus and root 3y 9 में से 3 गये तो minus के 6 बराबर 0 ये आ गया एक दीगाब समीकरण क्या आ गया दीगाब समीकरण y square minus and root 3y यह नो अंदर आ गया तो क्या होगे तीन माइनस के नौ तो बताओ यह क्या बन गया एक दीग हाथ समीकन बन गया अब इस दीग हाथ समीकन के दो टुकड़े करने पड़ेंगे तो आगे से यह भी मिटाना पड़ेगा अब कोसंस बढ़ा है मैंने पहले कहा दिया था आपको ब्यान से समझोगे इसको यह कुछंस है इसमें दो कुछंस ऐसे बड़े हैं बस बाकि कोई नहीं अब इसकी वेल्यू हम आगे करते हैं अब बताओ कि यहाद होना हैं आमको जो में जिए चलो अब देखो बात्र यहां पर अब इसके टुकडे करते हैं इसके टुकडे करते आका Advanced समयन के टूकरने करने आने चीह हैं अवह अमने सिक hier माइन 6 ए बराबर 0 मगन भ्लजा जोडने घटाने पर बीच वाला पद पहले पद अंतिमन का गुणा जोडने गटाने भी तो अंडूर 3 तो बताओ इसका दो पद यह से हो जाएंगे ने क्या देखो एक तो मैं लिख देता हूं दो अंडूर 3 और एक लिखता हूं अंडूर 3 लो गुणा करने पर क्या बना द यानि & 6y स्को लाना हें एए cah law और देखाने पर कितना गटाने쪽ं पर थो अंडूर 3 में चивает तो अंडूर इसका मिला दो पर्ण क्या बन गया एक तो बन गया दो अंडूर 3 और 1 अंडूर 3 तो बताओ क्या हो देगा gebe-श्यकर-डू अज्यक्यक्यक्त Kund Nadia और यह पर कितने आ रहे माइनस दो यहां पर भी वह होगा आ दो अनूर 3 जो पहले वाले में को स्टक है वो का दूसरे में बीजी होगा तो बाए बार आगया बता अधर क्या आ जैगा यहां आजएगा प्लस-का अडूर् 2 स सबंगे सेमान डूर्ण एक कोश्टए के यप लस अंडूर 3 और हो गया केस्ट वह एक्र वां नहीं माइनस कि दो अंडूर थीज़ बराबर य थी य हो गई दो अंडूर थीज एक वाय य यह आगई और यह वह प्लस अंडूर थी एकवाय के वाय पास आगे माइनस के अंडूर 2 2 3 तो y के कितने माहने जो मान होगे दो मान आगे उसका बनाए मैंने तो एक्स का मैंने क्या बनाया था एक्स की वेल्यू मैंने क्या रखे थी एक्स की मैंने बताया थी ना आपको 6-3y बटा 3 यही तो था एक्स का मान यानि कौन सा था एक्स के वेल्यू कितनी थी 6-3y यह लिखा था हमने एक्स की वेल्यू यह थी 6-3y बटा 3 यह किसका मान था एक् ब्राबर यह लिखाता आगे वाले प्रद में x की वेल्यू हमने इस में रखी थी तो x का मान क्या था एक्स बराबर 6-3 y बत्टा थी बस वहां y की वेल्यू रखेंगे दोनों रखेंगे यह भी रखेंगे और यह भी रखेंगे तो आंसर क्या एंगा देखो x बराबर 6 माइनस एक बार हम अंडूर 3 की जगह क्या रख देते y का मान 2 अंडूर 3 तो यह हो गया 2 अंडूर 3 बटा 3 तो बताओ क्या हो जगह x बराबर 6 माइनस अंडूर 3 का अंडूर 3 से गुना क्या तो 3 और 3 का 2 से गुना क्या तो 6 एक्स बराबर जीरो आया कब आया एक्स बुराबर जीरो जब मान कितना रखा वाय की वेली इतने रखने पर यहां य की वेलिव रखनी है अमने दो अंगूर तीन अब की बार कितना पड़ेगा एक सब्सक्राइब दूसरी बार यह केस फर्स्ट मांनों इसको केस कर्सक्त अब केस्ट ले लेता हूं अब x बराबर क्या है 6-3 into y की वेलिव अब की बार कितनी रखनी है minus 3 तो वह गे minus के अंदूर 3 बटा 3 तो बताओ क्या हो जागा x बराबर 6 minus minus plus अंदूर 3 का अंदूर 3 से गुना 3 बटा 3 तो 6 और 3 कितना हो है 9 बटा 3 तो 9 का इसमें भाग दिया तो 3 तो बताओ x की वेलिव कितनी आ गई 3 आ गई इसका मतलब क्या हुआ दो पद हमारे पास क्या आ गई कि जब हम 2 अंदूर 3 रखते हैं तो x की वेलिव कितनी हाती है जीरो आती है नॉ एक्सक souvent χिरोट एक तो आंजर क्या होग्या जीरो और दो अंदूर टीन एक तो यह आंस्र हो गया के सिया धोंडूर 3 वायी का मान रखना पर एक्सकी min कि जी रोह के सीख एगी और दूसरा आंसर क्या हो गया कि एक्सकी टीन और दोर 1 मगा माइर मैनस की लिए प सहलिटा है माइनस्त की गूस अब actionr करने पर हमें बहुत सारी छीजे कनologist यह बहुत सारे समूंगा सारीन यह घाल किसा किस तरीका से करना है साधना कि समझे यह सब्सक्राइब तो इसमे लगेगी तो मैं इसको वापिस आणद यहां थक लास करें और लड़कों कोई सुझ में आ गया तो अच्छी बात है नहीं सुझ में आया तो मैं वापीस समझाऊंगा अगया सुझ में आज के लिए इतना ही कल हम लेंगे पशनाली 9.2 उसके फार्मुले देखेंगे फिर इनको स्टार्ट करेंगे धन्यवाद